नमस्कर दोस्तों मेरा नाम है रजेश विशिष्ट और आप देख रहे हों ओनलाइन क्लासीज ओफ ड्रेक्टर फोटोग्राफी तक्तर फाइफ पार्ट टू यूजिंग दा कैमरा ओपरेट कैमरा ड्यूरिंग शूट आई शुरू करते हैं आटो फोकस बहुत सारे वीडियो कैमराज आटो फोकस करने वाली विशिष्टा के साथ फिट होते हैं इस तरह के उपयोगी उपकरण उन मौकों के लिए ज़्यादा कारगर होते हैं जब कैमरा ओपरेटर किसी एक्शन को फोलो कर रहा होता है तब उसे ये पता नहीं होता कि जो सब्जेक्ट है अगले शॉट में या नेक्स्ट मौमेंट में वो क्या करेगा मतलब जिस सब्जेक्ट को कैमरा ओपरेटर फोकस में रख रहा है उसको ये नहीं पता होता है कि ये सब्जेक्ट अगले पल कहां मूव कर जाएगा तो उस heat moment में हो सकता है उसका focus गलत हो जाए या focus कहीं और shift हो जाए उस समय auto focus की technique ज्यादा कारगर हो सकती है फिर सवाल यहां यह उठता है कि क्यों न auto focus को हमेशा के लिए switch on कर दिया जाए मेशा चालू रखा जाए मतलब यह कि अगर focus पे खुद का ध्यान कहीं हट भी जाए तो भी shot पे जादा फर्क ना पड़े अगर camera operator हर समय camera के auto focus feature पर ही depend रहेगा निर्बर करेगा इसके प्रणाम सवरूप जो image आएगी वो बहुत जादा कुछ अलग ही होगी क्योंकि जो auto focus होता है वो संधारनता selective zone जो होता है जो हमने एक zone जो चुना होता है एक shot का सिर्फ उसे ही focus करता है उसे ही sharp करता है बिना ख्याल किये यह कि यहां क्या होना चाहिए बिना ध्यान रखे कि वो क्या दिखा रहा है क्या कर रहा है कई बार auto focus check यानि swear focus जांच भी शामिल होती है जो manual mode में रहते हुए भी swear focus की जांच कर सकती है यहां कुछ fuzzy logic circuits होते हैं मतलब असपस्ट circuit होते हैं जो auto focus को readjust दुबारा से adjust करते हैं तब जब subject घूम रहा हो यह short बदल रहा होता है तब यहां बहुत सारे design ऐसे हैं जो auto focus system की तरफ अप्रोच करते हैं पहुंच करते हैं इन में शामिल है infrared system, ultrasonic, piazo control और है digital AL, auto tracking, fuzzy logic और eyeball focus system और इन सब system में कुछ फायदे हैं तो कुछ नुकसान भी हैं जबकि auto focus system में कौन सी खास specific जो technology involved है उनको जानना इतना महतपुर्ण नहीं है camera की system की जो विवहारिक practical limitation सीमाएं है उनको जानना महतपुर्ण है जब वो square focus करने के लिए निर्बर होते हैं infrared और IR system infrared system IR light का एक बरस्ट फैंकता है जो नजदीक के किसी object के साथ टकरा कर reflect होता है जिसको IR sensor detect कर लेता है खोज लेता है पकड़ लेता है circuit return beam की टिकोन में व्याख्या करते हुए lens focus को वी वस्थित करता है ultrasonic या piezo system इसमें system क्या करता है कि एक inaudible sound की shot भीम भेजता है और वो टकरा के जब तक वो वापस आती है इस बीच का जो time है वो system note कर लेता है और जो circuit है वो distance को calculate कर लेता है और उसी के हिसाब से lens को adjust कर लेता है एक electronic system जो video संकेत की जाच करता है और ज्यादा से ज्यादा lens focus को विवस्थित करता है जिससे की जो picture है उसमें sharpness आ जाए और यह कैसे आती है यह जो video signal चक करता है उसमें की strength कितनी है और उसमें contrast कितना है और यह जैसे ही गिरती है picture defocus हो जाती है इनमें से हर method ज्यादा तर अच्छा ही काम करेगा पर कई पर situation ऐसी हो जाती है कि जो इसका result है जो इसका नतीजा है वो unsatisfactory आता है आसंतुस्ट आता है जो अलग अलग तरह के वह भीन परकार के auto focus system है वो आपको मुर्ख बना सकते हैं वो कैसे कभी तो वो subject के साथ और कभी वो आपको ऐसी condition के साथ जिसमें वो आपको गलत नतीजे देंगे यहां हम आपको कुछ ऐसी प्रस्थितियां बताते हैं जिसमें auto focus करना मुश्किलों भरा हो सकता है एक तब जब जो subject है वो picture के center में ना हो मतलब subject picture के के अंदर में ना हो तब और अगर दो लोग picture में frame के दो अलग-अलग side में खड़े हो तब उसमें शायद auto focus यह करेगा कि जो picture का केंदर का हिस्सा है जो इतना महतपूर नहीं है एक अलग सा object है उसको तो sharp focus कर दे और इसके इलावा जो बाकी का image का हिस्सा है उसको soft focus कर दे camera operator कई बर यह भी चा सकता है कि जो camera के नजदीक खड़ा बंदा है उस पर और एक जो दूर खड़ा है उससे इन दोनों पर एक ही time पर focus करें तब हो सकता है कि auto focus यह करे कि कभी किसी एक को या फिर दूसरे को या किसी को भी ना focus करें यदि हम किसी ऐसे subject को shoot कर रहे हैं जिसके foreground में एक framework है यह दिवार कहलो यह शकाएं हैं यह पतियां हैं पेड़ की तो हो सकता है कि जो दूर खड़ा आपका subject है auto focus उस पे focus ना करके जो नजदीक में है और ground में है उसी को focus करें यदि camera operator किसी का पीछा कर रहा है जो कि इदर उदर घूम रहा है यहां कभी भीड में जा रहा है तो auto focus को बार बार उसको बदलना पड़ रहा है तो यहां auto focus यह भी कर सकता है कि जो उसके पास का बंदा है या पास की जो भी शाय चीज़ है उस पर focus करें रादर देन इस से बनिस्पत यह कि वो subject पर focus करें यदि camera operator short के size को बदलने के लिए zoom करें तो यहां auto focus system यह कर सकता है कि वो refocus करेंगा कि जैसे जो short है वो recomposed हो रहा हो यदि camera operator एक दूरी से किसी पर shoot कर रहा हो तो इसी वीच अगर camera के निजदीक कोई आ जाए तो camera auto focus system उस वक्त जो secondary है subject उस पर refocus करने की वज़ाए हो सकता है कि जो उसका main subject है उसे ही defocus कर दे उधारन के तोर पर camera operator पैन कर रहा है एक scene में और foreground से जो एक paid है उसके पिछले हिस्से पर आ जाता है तब system जो है वो हो सकता है कि अपने आपको readjust करें जिससे वो paid पर focus कर सके कई पर ऐसा समा भी आ सकता है कि जो subject के पीछे की background है वो बहुत ही confusing हो सकती है या interesting मतलब कोई ऐसी चीज जो बिना आ गया लिये ही अंदर की तरफ आना चाहे एक ambiguous focusing के कारण एक asbest तरह की focusing के कारण जब कभी आपको ऐसी प्रस्थितियों का सामना करना पड़े सबसे अच्छा समाधान यही है कि manual focusing करो ता जो ऐसी मुसीबतों से दूर रहा जा सके जब कभी समझधारी से काम लिया जाए तो स्वै focus autofocus एक अच्छा टूल साबित हो सकता है depth of field depth of field याने किसी शेतर की गहराई या focus zone मतलब केंद्रित zone आम तोर पे सबसे नजदीक और सबसे दूर वाला object जो focus में है इसके बीच की जो दूरी को depth of field कहा जाता है जब आप कुछ दूरी से shoot कर रहे हो तो हर चीज पस्ट focus में नज़र आ रही होती है और जैसे ही आप lens को refocus करके कुछ गाजियां कुछ fit दूर पड़ी हुई object के उपर focus करते हो तो बहुत ही सीमत मात्रा में जो shoot है वो आपको सही में focus में नज़र आता है अब आप ऐसी चीज को shoot करो जो की camera के बहुत ही जादा नज़रीक में हैं आप देखोगे कि जो sharpness है जो focus में तिखापन है वो बहुत ही छोटे से शेतर पर सीमित हो जाता है और shallowness आ जाती है shallow zone आ जाता है उदर छिसला सा शेतर आपको दिखाई देता है वाट इस maximum sharpness बेश्रक ये हमेशा जरूरी नहीं है कि तिस्वीर में रखी हर चीज जितनी हो सके वो sharp दिखाई दे ये कुछ प्रसतियां होती है जब डेक्टर चाहता है कि तिस्वीर में रखी हुई हर चीज साफ दिखाई दे focus में दिखाई दे जैसे कि वो एक खुली ही प्रक्रिया एक व्यापक्रिया वाइट स्प्रेड एक्शन दिखाना चाहता है बाल गेम का या फिर एक बहुत ही interesting building की presentation देना चाहता है एक उधरन ये भी हो सकती है कि जब एक डिरेक्टर शॉट में depth of field दिखाना चाहता हो उसमें एक person जो है वो camera के निजदीक में है और एक person वो कुछ दूरी पर है पर दोनों ही sharply focus में है तब इसमें camera operator wide angle lens का इस्तिमाल कर सकते हैं जहां तक हो सके जो light level permits हैं उनको stop down करने के लिए रोकने के लिए हाला कि कई पर कहीं ऐसा समा भी आ सकता है कि जब डिरेक्टर ये चाह रहा हो कि दश्यकों में बैठे हुए किसी खास subject या व्यक्ति विशेश के उपर आप focus करो और उसके आसपास जो उसकी surrounding में बैठे हुए हैं उनको आप defocus करो उनको avoid करो उनको नजर अंदाज करो ये सब किया जा सकता है deliberately सीधे तोर पर या तो field की गहराई कम करके उसको सिमित करके या फिर बड़े lens aperture को इस्तिमाल करके या फिर narrow lens angle के साथ बहुत ही तंग संक्रीन lens angle के साथ अब depth of field के कारण जो subject है defocus background के विरुद आपको sharp दिखाई देगा जहां कहीं भी कुछ उलजने या कुछ distract करने वाला आपको दिखाई दे रहा हो उसको indistinct जो blur है उसके साथ मर्च किया जा सकता है मतलब बाकी की कमी पेशी धुंदले से blur के साथ मिटाई जा सकती है difficult to focus कई बार पूरे subject के उपर पस्ट तोर पर जो focus करने के लिए depth of field चाहिए होती है वो नकाफी होती है insufficient होती है या कम होती है close up shots लेने के दोरान ये समस्या खास तोर पर आती है तब lens को stop down करने के बाद इसमें जरूर कुछ मदद मिलती है इस हलात में वहाँ image भी under exposed के बगार चाहिए और वहाँ light भी परियाब्त नहीं होगी जादा नहीं होगी अगर वहाँ रोशनी का जो level है उसको बढ़ाना असंबभ हो तब कोई क्या कर सकता है तब इन हलातों में बहुत सारे compromise solution उपलब्द होते है यहाँ विंती ये है कि जो word compromise है इसको note कर लें compromise मतलब हमें समझोता करना पड़ेगा quality के साथ दूसरे शब्दों में हम ये कह लें कि जो नतीजा है वो हमेशा स्रवोतम नहीं होगा एक तरीका ये हो सकता है कि विशे के सबसे महतपूर्ण हिस्से को focus में लाया जाए और बाकी का सो हिस्सा है उसको छोड़ दिया जाए हाला कि ये इस्तिती आदर्श नहीं है ये केवल दश्यक को वो बताने का तरीका है कि जो आप चाहते हो कि वो देखे इसमें संबव ये है कि focus split करें focus को थोड़ा बांटे और एक जो focus के लिए compromising distance है दूरी है ठीक है उसको रखें कि वो दूरी रखें जिसमें focus भी ज़दा ना चुटे focus रहे और जो subject है वो भी सारे का सारा focus में रहे कई बार pull focus या throw focus ये उप्युक्त होता है उधारन के लिए मान लिया जाए कि दो लोग है जिन पर shoot हो रहा है और वो अलग लग दूरी पर खड़े हैं कैमरे से और ये संभवी नहीं है कि उन दोनों को sharp focus में रखा जा सके यहां जो camera operator है वो focus on करने के बाद पहले person पर जाएगा वहां थोड़ा moment रुकने के बाद वो focus change करेगा फिर वो दूसरे person पर sharp focus करेगा ये जो method है ये जो विदी है ये सफलता पूरवक audience का जो ध्यान है उसकी जो attention है उसको निर्देश देती है और इसका जो effect है इसका जो प्रभाव है वो बहुत ही dramatic होता है ये जो technique है इसको सई मौके के लिए reserve रखना चाहिए अरक्षित रखना चाहिए अधर्शक तोर पर इस्तिती को और सुधारा जा सकता है एक तो हम जिसमें subject को थोड़ा move करा सकते हैं या फिर जो camera की जो position है उसको थोड़ा alter करके बदल दें जिससे ये दोनों camera से एक समान दूरी में और depth of field के अंदर है प्री फोक्सिंग दा जूम लेंस जूम लेंस जो है वो एक creative camera operator के लिए अच्छा tool है और एक अनाड़ी के लिए ये नुक्सान दाहिक साफिद हो सकता है एक fast moving action को एक तीजी से चले घटना कराम को जब फोलो किया जाता है तो एक camera operator बहुत सारी मुश्किलों कहां सामना कर सकता है प्री फोकसिंग दा जूम अगर जूम लेंस subject के उपर पहले से प्री फोकस नहीं किया गया होगा जूमिंग इन करके close up short के लिए तो जब हम जूम करेंगे long short से close up की तरफ जाएंगे तो जो picture है वो defocus हो जाएगी यहां जो long short है वो हो सकता है एकदम perfectly फोकस में रहे जबकि यह wide angle lens दवारा जो depth of field त्यार की गई है यह उसके कारण हो रहा है जैसे ही lens टेली फोटो में जूम करता है तो जो depth of field है वो प्रति बंदित restricted हो जाती है और तब यह संभव है कि जो short है वो out of focus हो जाए जूम शोट को focus में रखने का सबसे बड़िया धंग यह है कि subject को नजदीक से zoom in करना उसके बाद focus करना फिर zoom out करना अब यह camera operator को हर चीज को focus में रखते हुए zoom in और zoom out करने देगा focus करना बहुत critical होता है बहुत नाज़क होता है खास कर तब जब production dramatic हो not key हो एक जो focus pillar होता है वो अकसर focus को adjust करने में विवस्तित करने में ही व्यस्त रहता है इससे क्या होता है कि जो camera operator है वो अब framing पर concentrate कर सकता है ध्यान लगा सकता है camera adjustments द्रमाता camera का default क्यार करते हैं जो camera operator को एक सबसे जो बढ़िया host setting होती है वो परदान करते हैं आम तोर पे यह जो setting होती है एक अच्छी image परदान करते हैं हाला कि कुछ विवस्ताइं करके बहुत ही बढ़िया image प्राप्त की जा सकती हैं कि किसी तस्वीर की गुणवता के जो हम पर प्रभाव है वो बहुत ही व्यक्तिगत हैं बहुत ही निजी हैं यहां यह बात बहुत दिल्चस्प हो जाती है कि अक्सर हमें वो तस्वीर जो थोड़ी सी वार्म हो थोड़ी सी घर्म दिखाई दे हम उसको प्रेफर करते हैं वो हम अच्छी लगती है हम उसको तरजी देते हैं यहां जिसमें असली तस्वीर से थोड़ा ज़ादा बढ़ा चड़ा के कंट्रास्ट दे दिया गया हो वो हमें अच्छी लगती है जो सबसे आम कैमरा डियस्टमेंट है जो लेंस के साथ सबंद रखती है वो है फोकस, लेंस अपर्चर, शटर, वीडियो गेन और वाइट बैलेंस, यह जो चेंजीज है, यह जो बदलाव है, यह आम तोर पर पूरा किया जा सकता है, कैमरा या कैमरा यह उन्ट के साथ मिलकर, कुछ सिमाओं के अंदर रहके, लगबग सबी जो यह एरिया है, जो छेतर हैं, उनको एरिटिंग सॉफ्ट्वेर के साथ अर्जस्ट किया जा सकता है, चुड़ा जा सकता है, जो इमेज क्वालटी है, उसको बदलने के बहुत सारे रास्ते हैं, फिर वो चाहिए एक खास कोई शोट हो, या फिर पूरा का पूरा सीन हो, शार्पनेस, शार्पनेस यानि तिखापन, इसको भी विवस्थित किया जा सकता है, अड्जस्ट किया जा सकता है, फोड़ा इसको मैनुपलीट करके, हीर फिर करके इसमें, और कुछ इसको special effect filter लगा के भी sharpness को uncool बनाया जा सकता है subject के coding और जो special effect filters है उसमें mist है जिसको धुंद कहते हैं और soft focus है जिसको नर्म focus कहते हैं उसके बाद ripple है आदी इतियादी brightness brightness यह चमक यह lens aperture के साथ यह फिर video game के साथ विवस्थित की जा सकती है white balance करने के लिए white card की बजाए blue card का इस्तेमाल करें इस तरह भी जो color balance process है जो रंग संतुलन पर क्रिया है उसको किया जा सकता है handling the camera panning and tilting यदि किसी subject को पूरी तरह दिखाना या उसका wide short भरपूर मातरा में लेना संभव ना हो और उसी subject की किसी अलग से दूरी बना के लिए गे short में भी पूरी detail ना आए पूरा विरवा ना आए तो हमारे पास उसके दो journal solution है तो किसम के हल है पहली possibility तो यह बनती है कि हम उसके अलग अलग shorts लें series में एक लड़ीबा तरीके से अलग अलग काफी ज़दा short लें जिसको overall एक ऐसी तस्वीर बनाए edit के बाद कि जो दश्यक के दिमाग में बैढ़ जाए हला कि जब एक sequence एक तरतीब विक्षित हो रही होती है तब उसमें जो बेतरतीब चीजें लगी हों जो बेतरतीब images हों या बिना सोचे समझे एक image को दूसरी image के साथ जोड़ना बदलना वो नहीं करना चाहिए इसका बदल यह जरूर हो सकता है कि आप camera को ही pan कर लें tilt कर लें तोड़ा गुमा लें या उपर और नीचे जुका लें सावधानी के साथ और बड़े systematically उस scene के उपर जिससे उसके जो बहुत सारे हिससे parts है image के scene के वो आपस में लड़ीबा तरीके से जुड़ते हुए नजर यहां पैनिंग करते वक्त एक चीज का दिया रखना चाहिए कि जो छोटी छोटी सीरीज है बग्यार सोचे समझे जो पैनिंग करते हैं वो नहीं करनी है और जो अगर पैनिंग नंबी कर रहे हैं और बिल्कुल खाली पैनिंग है कुछ उसमें अच्छी चीजे नहीं जुड़ नहीं रही है उनको शूट नहीं करना चाहिए कोई भी अगर पैनिंग करते हैं तो उसका एक परपस होता है एक मंतव होता है और जब उसको आगे बढ़ाते हैं फिनिशिंग किया जाता है तो तब उसमें उस सीन का एक इंटरस्टिंग फीचर जरूर होना कि अन्तता जो पैनिंग है वो एक तरफ से दूसरी तरफ सीन के उपर करने से बचना चाहिए जबकि एक बड़ा परलोबन एक ग्रिट टेम्टेशन तो हो सकती है पर जब आप इनकी नतीजों को देखोगे तो आप इन सीक्वेंस को देखना पसंद नहीं करोगे बाकी के कैमरा वर्क की तरह जो पैनिंग और टिल्टिंग है ये भी निर्वीगन और नियंत्रित होनी चाहिए इन सबके उपर एक बात ओवर्शूटिंग से परहेज करें जैसे की फाइनल पॉइंट है अंत्रिम जो बिंदू है उसके पार जाने के बाद शौट को सही करने के लिए उसको रिवर्सिंग के लाना और फिर थोड़ा पैनिंग करना इससे गलती की तरफ ध्यान जाएगा अदर्श तोर पर एक जो मूव है उसका जो अंत है वो निर्विगन होना चाहिए स्मूद होना चाहिए अगर पैनिंग की शुरुवात जर्की है एक जटके के साथ वो शुरू हो रही है और जो खतम हो रही है वो हैसिटन्ट है हिच्चाहट के साथ खतम हो रही है और जो इसकी स्पीड है वो अनिवन है मतलब एक समान नहीं है और जो वो वेव अप कर रहा है कभी डॉन कर रहा है कभी अप कर रहा है और उसके बाद जो इसकी फाइनल परड़क्शन आएगी न वो बहुत ही एक क्रूड लुक देगी बहुत ही कच्ची किसम की हो गई मतलब परड़क्शन परफेशनल दिखाई नहीं देगी